Hello students, today we will start second chapter of political science that is constitutional design. इस चैप्टर में हम क्या पढ़ेंगे कि हमारा संविधान जो है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो कैसे डिज़ाइन होता है। इसमें हम साउथ अफ्रीका का कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे, मेकिंग ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे democratic constitution in South Africa. आपकी टेक्स्ट बुक में सबसे पहले बात की है नेल्सन मंडेला की। नेल्सन मंडेला कौन थे? Prominent South African nationalist. He was inspired from Gandhi ji. He follows the ideals of Gandhi ji. South Africa में इन्होंने आवाज़ उठाई थी अपार्थाइड के खिलाफ। अपार्थाइड क्या होता है उसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। 1964 में इन्हें जेल हो गई थी फॉर ट्रेजन। ट्रेजन क्या होता है? ट्रेजन मीन्स देशद्रोह का आरोप, और ये आरोप वाइट साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट ने लगाया था इन पे। मीन्स कि जो उस टाइम पे साउथ अफ्रीका की गवर्नमेंट थी उन्होंने नेल्सन मंडेला पे देशद्रोह का आरोप लगाया था और इसलिए इन्हें जेल हो गई थी। जो नेल्सन मंडेला थे वो उन्होंने आवाज़ उठाई थी अपार्थाइड के खिलाफ, तो इस वजह से जो वहाँ की गवर्नमेंट थी उन्होंने उन पे देशद्रोह का आरोप लगाया। बट जो वहाँ के लोग थे उनके लिए वो नेशनलिस्ट ही थे क्योंकि वो उन्हीं के लिए लड़ाई लड़ रहे थे। साउथ अफ्रीका में वाइट रूल था, ब्रिटिश रूल था और उसके खिलाफ नेल्सन मंडेला ने आवाज़ उठाई थी। जैसे इंडिया में ब्रिटिशर्स ने रूल किया था वैसे ही साउथ अफ्रीका में भी ब्रिटिशर्स ने रूल किया था। बट फ़र्क ये था जब इंडिया आज़ाद हुआ ब्रिटिशर्स के रूल से और वो यहाँ से चले गए, लेकिन साउथ अफ्रीका में जो वाइट पीपल थे, जो ब्रिटिशर्स थे, वो वहाँ पर आके रहने लगे थे और वो वहाँ के लोकल्स बन गए थे। तो वहाँ पे जो गवर्नमेंट थी वो भी वाइट जो थे, ब्रिटिशर्स जो थे उनकी ही थी। अब अपार्थाइड क्या होता है? Apartheid means racial discrimination. Apartheid was the name of a system of racial discrimination. जो लोगों के बीच भेदभाव था वहां पे, वो किस बेसिस पे था? स्किन कलर के बेसिस पे। और ये भेदभाव जो था इसे वहां की वाइट गवर्नमेंट ही प्रमोट करती थी।
लोग जो थे उन्हें स्किन कलर के बेसिस पे डिवाइड किया गया था। Three types of skin colour, white, black, coloured. जो ब्लैक और कलर्ड थे उन्हें कलेक्टिवली नॉन वाइट्स कहा जाता था। वाइट्स गवर्नमेंट चलाते थे, वाइट माइनॉरिटी गवर्नमेंट, सारे रिसोर्सेज वो अपने अंडर रखते थे, सब कुछ अपने बेनिफिट के लिए ही करते थे। जबकि नॉन वाइट्स जो थे उन्हें बहुत सफ़र करना पड़ता था और नॉन वाइट्स को वोटिंग राइट भी नहीं दिया गया था। कलर्ड को कौन थे? इंडिया के लोग या जो बाकी कंट्रीज के लोग जो वहाँ आके रह रहे थे, और ब्लैक जो थे वो वहाँ के नेटिव्स। उसके बाद यहाँ हम बात करेंगे problems faced by non whites in South Africa कि जो नॉन वाइट्स थे उन्हें क्या क्या प्रॉब्लम्स वहाँ साउथ अफ्रीका में फेस करनी पड़ती थी। First, forbidden from living in white areas. जो नॉन वाइट्स थे उन्हें ये अलाउड नहीं था, उन्हें ये परमिशन नहीं थी कि वो उन एरियाज में रहे जहाँ पे वाइट्स रहते हैं। जहाँ पे वाइट्स रहते थे वहाँ नॉन वाइट्स को रहने नहीं दिया जाता था। Second, they cannot work in white areas without permit. Non whites जो थे वो छोटे मोटे काम करते थे, जैसे प्लम्बरिंग का काम हो गया। तो अगर उन्हें ये काम करने के लिए वाइट एरियाज में जाना पड़े तो उसके लिए भी उन्हें परमिट की ज़रूरत होती थी। बिना परमिट के वो अपना काम करने के लिए भी वाइट एरियाज में नहीं जा सकते थे। Third, all the public places were separate for blacks and whites. जो भी पब्लिक प्लेसेस थी जैसे schools, bus stops, hospitals, hotels, colleges, cinema hall, swimming pools, ये सब ब्लैक्स और वाइट्स के लिए अलग अलग थे। इसे क्या कहा जाता है? Policy of segregation. Segregation means अलग अलग करना। वाइट्स के लिए जो पब्लिक प्लेसेस थी वो अलग थी और ब्लैक्स के लिए अलग थी। वाइट के लिए जो फैसिलिटीज थी वो बहुत अच्छी होती थी, बट ब्लैक्स के लिए कोई फैसिलिटीज जो है वो नहीं होती थी। वाइट्स जो हैं वो नॉन वाइट्स को डिस्क्रिमिनेट करते थे, बहुत ज़्यादा उन्हें डिस्क्रिमिनेट जो है साउथ अफ्रीका में किया जाता था और ये सब जो है ये वहाँ की वाइट गवर्नमेंट ही प्रमोट करती थी। जो वाइट्स थे, जिन चर्चेज में वाइट्स जाके वर्शिप करते थे वहाँ ब्लैक्स को जाना अलाउड नहीं था।
और ऐसा नहीं है कि वहाँ के लोग जो हैं, ब्लैक्स जो थे या नॉन वाइट्स जो थे, वो इसके खिलाफ आवाज़ नहीं उठा, उठाना चाहते थे। वो आवाज़ उठाना चाहते थे, बट उन्हें प्रोटेस्ट करने की भी परमिशन नहीं दी जाती थी। उन्हें बहुत बुरी तरह से उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार जो है किया जाता था, बहुत बुरा ट्रीटमेंट उन्हें मिलता था। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है एएनसी। एएनसी क्या है? African National Congress. African National Congress क्या है? African National Congress was the umbrella organisation. ये एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने आवाज़ उठाई थी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ साउथ अफ्रीका में। ये एक अम्ब्रेला पार्टी बनी थी। अम्ब्रेला पार्टी मीन्स जो बाकी की छोटी मोटी पार्टीज थी वो भी इसके अंदर समा गई थी। अम्ब्रेला पार्टी मतलब एक ऐसी पार्टी जिसके अंडर छोटी मोटी पार्टियां समा गई हो, और इन्होंने मिलके प्रोटेस्ट लॉन्च करा था रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के अगेंस्ट। और जो आ, कुछ वर्कर्स यूनियंस थी या कुछ कम्युनिस्ट पार्टीज थी, उन्होंने भी एएनसी के साथ मिलके रेशियल डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ आवाज़ उठाई थी। और वहाँ के जो कुछ सेंसिटिव वाइट्स थे, जो कुछ समझदार वाइट्स थे, उन्होंने भी एएनसी का साथ दिया था। और जो वाइट गवर्नमेंट थी, जो नेशनल, जो वहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन का, जो डिस्क्रिमिनेशन को प्रमोट कर रही थी, उसके खिलाफ आवाज़ उठाई थी। बट इनकी आवाज़ को दबा दिया जाता था। काफ़ी जो ब्लैक्स थे या कलर्ड पीपल थे, मीन्स जो नॉन वाइट्स थे, उन्हें मार दिया जाता था या फिर उन्हें जेल में डाल दिया जाता था। और वाइट गवर्नमेंट जो थी वो रूल वहाँ करती थी। सो स्टूडेंट्स, ये था आज का लेक्चर। होप आपको समझ आ गया होगा। Thank you.